क्या आप जानते हैं मकान के किराय पर income tax लगता है अच्छा जी हाँ जालू वित्तिय वर्ष यानि assessment year 2019-2020 के लिए रहने वाले एक मकान को छोड़ कर बाकी सभी मकानों के किराय पर income tax देना अनिवार है अगर उनसे किराया नहीं आता है तो भी market rate से निर्धारित उनके deemed rent पर income tax देना है लेकिन मैंने housing loan भी तो लिया है उस पर भ्याज और घर की maintenance का खर्चा भी तो है घबरा ये नहीं किराय पर deductions मिलते हैं किराय का 30% बिना किसी documents या accounts के दिये हुए municipal taxes और दिये हुए home loan के interest पर deductions उपलब्ध हैं अब देखिए कितना income tax बच जाता है याद रखिए आपके home loans और खरीद विकरी की सारी जानकारी income tax department के पास उपलब्ध है इसलिए house property पर income tax देना जिम्मेदारी ही नहीं समझदारी भी है